अब पैसा नहीं बनेगा पढ़ाई में बाधा, दस्वीं, बार्वीं पास बच्चों के लिए सुना रहा आपसर, रहना, पढ़ना और खाना विल्कुल फिरी, बीए, बीकॉम, बीस्सी, पॉलिटेक्निक, बीटेक, बीबीए, बीसी ए सहीत, नर्शिंग कोश में लें, स्कुल के शमीप नवगचिया, अधिक जानकारी के लिए संपर करें, बेरासी अठाइस, पंचानवे उनहत्तर, जीरो पाँच, अठासी तेहत्तर, संतानवे छत्तिस असी, नमस्कार, मैं हूँ अन्यू सिंग और आप देख रहे हैं, जी एस नियुजा, ये देखते हैं ब जिला आ चुका है, आपको बता दे कि स्वास्ति विवाग की ओर से ताजा अपडेट जाड़ी की गई है, इस अपडेट के मुताविक बिहार में 352 लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, इसके साथी राजी में कोरोना सक्रमितों की शंक्या बढ़ कर 14330 हो गई है, इसके स राश्ट्री अध्यक्ष जीतन ना मांजी अपने दल की कोर कमिटी की बैठक करने वाले थे, लेकिन राजदानी में दोबाडा हुए साथ दिनों के लोगडाउन को देखते हुए, फिलाल ये बैठक रद्द कर दी गई है, चुनावी मौसम में पार्टियों के लिए लोग अस्पताल ने नहीं किया भरती, सरकार ने कोरोना संक्रमन को फैलने से रोपने के लिए जहां एक तरफ बड़े कदम उठा रही है, वहीं गुरुवार को फुलवारी शरीफ का एक संक्रमित कोरोना पॉजिटिव कर रिपोर्ट लेकर पटना की सरकों पर भटकता रहा, कॉ लेकर सभी धार्मिक अस्थल पूरी तरह बंदरा, जानी में बंदी के तौरान कोई भी प्यक्ति धार्मिक अस्थलों पर नहीं जा सकेगा, हालां कि पहले की तरस रधालू भगवान का दर्शन ऑनलाइन कर सकते हैं कोरोना संकट के बीच चुनाव नहीं चाहते हैं, चिराग बोले बड़े आवादी को खत्रे में जोगना ठीक नहीं कोडोना संकट के बीच चिराग पासवान बिहार में विधान सभा का चुनाव नहीं चाहते हैं इसको लेकर चिराग ने कहा कि चुनाव को लेकर बड़ी आवादी को खत्रे में जोगना ठीक नहीं होगा इस महामारी के बीच चुनाव होने पर पोलिंग प्रशेंटेज भी काफी नीचे रह सकते हैं जो लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है बिहार में भाडी बारिस के बाद जलमगन हुआ अस्पताल भागया कोडोना जाच के लिए लिया गया सैंपल बारी बारिस का खर कोडोना जाच पर भी पड़ा आरा सदर अस्पताल पडिसर इसकदर जलमगन हुआ कि कोडोना जाच के लिए दो दिनों का कलेक्ट किया गया सैंपल पानी में बह गया अस्पताल पडिसर में भड़े पानी में शौप सैंपल का किर्ट तैर रहा था आयश्मान भवन के बगल में कोडोना के शॉप सेंपल कलेक्ट कर जांच के लिए रखा गया था तेज बारिस में दो दिनों का सेंपल बह गया इसके बाद जो अस्पताल प्रवंदन में खलबली मच गई बाद में शौस्ती बवागत के अधिकारियों को सूचना मिलने पर पंप लगा कर पानी निकाला गया पीएम पैकेज का लाव किसानों को मिले इसके लिए बीजेपी चलाईगी अभ्यान बीजेपी की प्रदेश अध्यक संजे जैसवाल ने कहा है कि प्रसान मंत्री की ओर से घोसित पैकेज का लाव उठाने में बिहार के लोग पिछल रहे हैं किसानों तक लाव नहीं पहुँच पा रहा है ऐसे में भारती जंता पार्टी के काड़ी करता और नेता सीधे किसानों से जुडेंगे और उन्हें जागरूप करेंगे पीएसी ओनलाईन क्लास में अनुशासन पर मिलेंगे अंक असेस्मेंट में किया गया बदलाव अभी तक स्कूल की गतिवीदियों पर आंतरिक मुल्यांकन किया जाता था लेकिन अब घड के ऑनलाईन क्लास को भी आंतरिक मुल्यांकन में सामिल किया जाएगा केंट्रियम आधियमिक सिक्षा बोर्ट ने इसको लेकर एक नॉटिफिकेशन जाड़ी किया है ऑनलाईन पढ़ाई के समय अनुशासन छात्रों की उपस्तिति आधि को शामिल किया जाएगा अभी तक 20 अंकों का अंतरिक मुल्यांकन स्कूल अस्तर पढ़ी किया जाता था इसमें उन तमाम चीजों को सामिल किया जाएगा जो छात्र के हर दिन के रूटिंग में सामिल होता है चुकि अभी स्कूल बंदय और छात्रों की अकेडमिक गतिबीधी घर से होड़ी है ऐसे में आंतरिक मुल्यांकन का 10 अंक उसके ऑनलाइन क्लास के अनुशासन पर मिलेगा हूं खवर में आगे बढ़े उससे पहले आज का फास्ट जीर्स रिप्लाई का सवाल आ रहा है तो तैयार हो जाएए कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देने के लिए सिल्क सिटी को किस नाम से जाना जाता है आपके ऑप्शन है ऑप्शन A कटिहार ऑप्शन B भागलपूर ऑप्शन C पुर्णिया और ऑप्शन D चैपूर उम्मीद है आप लोग सभी अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिख दिये होंगे अपने नाम और मुबाइल नमर के साथ अगर आपको लगता है कि आपका जवाब सही है तो आप इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकॉन दबाए ताक इतनी की हत्या के आरोप में गिरफतार पती हतकरी के साथ फरार हो गया जानकारी के अनुशारिय मडर गुद्वार को हुआ था जिसके बाद पुलीस ने पती को गिरफतार कर लिया था बिहार के पगहा में सुरक्षावलों को मिली बड़ी काम्यावी चाड़ आतंकी धेड जिले के बगहा के हरना टाड इस्तिद्वाल्मी की टाइगल रिजल के जंगल में एस्टीए और एससपी के जवानों और नक्षलियों के बीच मुठवेर में चार नक्षली मारे गया TFO SSB कि संयुक्त काड़वाई में पुलीस के जवानों को ये सफलता मिली है कई घंटों तक चले मुठवेर के बाद आज सुबा पुलीस ने नक्षलियों के मनसूबों को धोस्त किया है चार नक्षलियों को मार गिराया मौके पर कई थानों की पुलीस पहुँच चुकी है आखिर कार गोपाल गंज पहुँच ही गये तेजस्वी जेडियू बिधायक पपू पांडे को लेकर नितिस सरकार पर बोला हमला गोपाल गंज नर्शिंग कार को लेकर इक और फिर से सियासत नए सिरे से गर्मा गई है नेता पर्तिपक्ष तेजस्वी यादव आज गोपाल गंज पहुचे है तेजस्वी वहाँ गोपाल गंज ट्रिपल मटर केस के विरोध में आयोजी धर्णे में पैठ है गोपाल गंज पहुचे तेजस्वी यादव ने जेडियो विधायक अमरेंदर पांडे उडफ पप्पु पांडे के बहाने नितिस सरकार पर जोड़दार हमला बोला है तेजय शूरी यादव ने कहा कि गोपाल गंज का बच्चा बच्चा जानता है कि हत्याकांड को किसने अंजाम दिया उसके बापजूत भी सरकार अपने विधायव को बचा रही चलिए अब वक्त हो चुका है कल के प्रस्ण का सही जवाब जानने का चंदन कुमार उसके बाद है मलिक मौड ये संजीब कुमार, शिवम कुमार, एमटी अन्बीर आलम, शत्यम सिवम, चंद्रभूशन, रजनीज रंजन, अवैसा, इनके अलावे एगर फेश्बुक की बात की जाए तो जिन्होंने सबसे पहले जवाब दियें, उनके नाम है प